ओम शांति। आज हम मीठे बाबा के 22 जनवरी 2024 के मीठे महावाक्य सुनेंगे। प्यारे बाबा आज हम बच्चों को कहते हैं, मीठे बच्चे तुम्हें संपूर्ण पावन बनना है, इसीलिए कभी किसको दुख नहीं दो। कर्मेंद्रियों से कोई विकर्म ना हो, सदा बाप के फरमान पर चलते रहो। तो बाबा जो बताते वो करना है और क्या नहीं करना है, किसी को दुख नहीं देना। और बाबा कहते कोई भी कर्मेंद्रिय से कोई विकर्म नहीं करना, क्योंकि हमारी मंजिल है संपूर्ण पावन बनने की। प्रश्न है, पत्थर से पारस बनने की युक्ति क्या है? कौन सी बीमारी इसमें विघ्न रूप बनती है? तो बाबा कहते पत्थर से पारस बनने के लिए पूरा नारायणी नशा चाहिए। जो बनना है उस लक्ष्य के नशे में रहें तब तो बनेंगे ना। देह अभिमान टूटा हुआ हो, देह अभिमान ही कड़े ते कड़ी बीमारी है, क्योंकि पारस माना संपूर्ण देही अभिमानी। जब हम अपने सतयुगी स्वरूप में होंगे तो कैसे होंगे? देह अभिमान बिल्कुल नहीं। तो ये देह अभिमान की कड़ी बीमारी ही बीच में जैसे विघ्न बनती है। जब तक देही अभिमानी नहीं तब तक पारस नहीं बन सकते। पारस बनने वाले ही बाप के मददगार बन सकते हैं, है ना। देह अभिमान टूटे, बुद्धि का ताला खुले, तब तो बाप के मददगार बन, है ना। बाप की मदद करना सो अपनी मदद करना। जब बाप के मददगार बने तो तो स्वयं पत्थर से पारस बने। दूसरी पॉइंट है, सर्विस भी तुम्हारी बुद्धि को सोने का बना देगी। एक है देही अभिमानी बनने का पुरुषार्थ, दूसरा सेवा। दोनों से ही बुद्धि का ताला खुलता है। इसीलिए अपनी पढ़ाई पर पूरा अटेंशन चाहिए। ओम शांति। रूहानी बच्चों प्रति रूहानी बाप सावधानी देते हैं, अटेंशन प्लीज कहते हैं कि बच्चे अपने को संगम युगी समझो।
हैं तो संगम युग में, लेकिन समझते क्या है? जैसे दो युग हुए हैं तो आत्मा, लेकिन अपने को देह समझते आए। ऐसे ब्राह्मण बच्चे अभी आ तो गए संगम युग में, लेकिन अपने को संगम युगी समझना भी है। सतयुगी तो नहीं समझेंगे ना, तुम ब्राह्मण ही अपने को संगम युगी समझेंगे, क्योंकि इस दुनिया में हम ब्राह्मणों के सिवाय और तो किसी को संगम युग का है ना, न ज्ञान न अनुभव। तो बाबा कहते संगम युग है ही ब्राह्मणों के लिए, तो कम से कम हम बच्चे तो अपने को संगम युगी समझे। संगम युग, संगम युगी समझने की निशानी क्या है? अतीन्द्रिय सुख, है ना। जब हम अपने को संगम युगी समझे, जब बाप दादा की छत्र छाया में पल रहे हैं ये अनुभव करें, तो अपने अंदर क्या निशानी देगी, दिखाई देगी? अतीन्द्रिय सुख की। और तो सभी अपने को कलयुगी समझेंगे। बहुत फर्क है सतयुग और कलयुग, स्वर्गवासी व नरकवासी, कितना अंतर है, है ना। तुम तो ना स्वर्गवासी हो ना नरकवासी हैं, क्योंकि अब नरक से तो हमारी बुद्धि का लंगर उठ गया है और स्वर्ग पहुँचे नहीं हैं, तो हम तो क्या है, संगमवासी, हम तो ईश्वरीय संतान हैं। तुम हो पुरुषोत्तम संगमवासी। इस संगम युग को तुम ब्राह्मण ही जानते हो और कोई नहीं जानते। दुनिया में किसी को पता है कि बाबा आए हुए हैं और संगम युग चल रहा है? ऐसा कोई नहीं। तुम भल जानते भी हो परंतु भूल जाते हो, है ना। बाबा कहते जानते हुए भी भूल जाते हैं। अब मनुष्यों को कैसे समझाएं? वे तो रावण की जंजीरों में फंसे हुए हैं, राम राज्य तो है नहीं, है ना। तो बाबा कहते मनुष्य तो रावण की जंजीरों में फंसे हुए हैं। अब ऐसे मनुष्य की बुद्धि का ताला खुले, क्योंकि संगम युग को तीसरे नेत्र से देखे, अनुभव करें, उसके लिए तो पहले रावण की जंजीरों से निकलना पड़े। बुद्धि संगम युग को देखे, उसके लिए भी रावण राज्य से बुद्धि को फ्री होना पड़े। राम राज्य तो है नहीं, रावण को जलाते रहते हैं, इससे सिद्ध है कि रावण राज्य है, है ना। जलाते इसीलिए है कि रावण अभी भी जीवित है। राम राज्य क्या है और रावण राज्य क्या है ये भी तुम समझते हो नंबरवार। अब बाबा कहते राम राज्य किसको कहेंगे?
सतयुग त्रेता युग, जब आत्मा जो है वो अपनी देही अभिमानी स्थिति में है और रावण राज्य माना आत्मा पर विकारों का प्रभाव पड़ गया और आत्मा विकारों के अधीन हो गई। तो ये बातें भी हम समझते हैं कि द्वापर कलयुग रावण राज्य होता। वो भी बाबा कहते तुम समझते हो नंबरवार, क्योंकि सबकी बुद्धि में ज्ञान भी एक सा धारण नहीं होता। बाप आते हैं संगम युग पर तो ये भेंट भी अभी की जाती है सतयुग और कलयुग की, है ना? क्योंकि संगम पर आए तब तो सतयुग और कलयुग का अंतर समझाएं। जब कलयुग है तो सतयुग नहीं, सतयुग है तो कलयुग नहीं, लेकिन संगम पर दोनों की बात बुद्धि में आती है, कलयुग की भी और आने वाली दुनिया को भी हम बुद्धि से देखते हैं, तभी कलयुग और सतयुग का कॉन्ट्रास्ट समझ में आता। कलयुग में रहने वालों को नरकवासी, सतयुग में रहने वालों को स्वर्गवासी कहा जाता है, है ना। स्वर्गवासी को ये नहीं कि शरीर छोड़ा और ऊपर कोई स्वर्ग है वो चला गया, नहीं, स्वर्गवासी माना सतयुग में रहने वाले और नरकवासी माना कोई पाताल लोक में रहने वाले नहीं। नरकवासी माना ये कलयुग में हम सब बच्चे हैं ना, हम तो चलो संगम पर आ गए, पर सारी दुनिया कहाँ है, नरकवासी कहेंगे। स्वर्गवासी को पावन, नरकवासी को पतित कहा जाता है। तुम्हारी तो बात ही निराली है, है ना, क्योंकि हम तो अभी पतित पावन की छत्र छाया में बैठे हैं। अभी पतित पना पूरा छूटा नहीं और पूरे पावन नहीं बने, लेकिन पतित पावन की छत्र छाया में बैठे हैं तो निश्चय है कि ज़रूर संपूर्ण पावन बनेंगे। तो तुम इस पुरुषोत्तम संगम युग को जानते हो, तुम समझते हो हम ब्राह्मण हैं। वर्णों वाला चित्र भी बहुत अच्छा है, है ना। वर्णों वाला चित्र जो बाबा ने एक्यूरेट बनाया, जिसमें देवता, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र और फिर शिव बाबा और ब्राह्मण भी दिखाए, तो संगम युग भी दिखाया। तो बाबा कहते ये वर्ण भी तुम्हें पता है कि ब्राह्मण कब बनते, शिव बाबा कब आते। तो बाबा कहते इस पर भी तुम समझा सकते हो, कॉन्ट्रास्ट बताना चाहिए जो मनुष्य अपने को नरकवासी पतित कंगाल समझे, है ना, क्योंकि बुद्धि में जब तक सतयुग कैसा है नहीं आता <coughs> तो अपने को नरकवासी पतित कंगाल होते भी समझते नहीं। लिखना चाहिए अब ये कलयुगी पुरानी दुनिया है।
सतयुग स्वर्ग नई दुनिया है। तुम नरकवासी हो या स्वर्गवासी, पूछना चाहिए। तुम देवता हो या असुर। ऐसे तो कोई नहीं कहेंगे कि हम स्वर्गवासी हैं, है ना। न स्वर्गवासी कहते न नरकवासी, है ना। क्यों? क्योंकि नरकवासी कहने में अच्छा नहीं लगता और स्वर्गवासी है नहीं तो कहें कैसे। कई ऐसे समझते हैं हम तो स्वर्ग में बैठे, ऐसे भी समझते हैं, है ना, क्योंकि धन को ही सब कुछ समझते हैं। अरे ये तो नर्क है ना। तो बाबा कहते भले ही धन भी है, महल में भी रहते हैं, लेकिन फिर क्या है, दुख है, चाहे शारीरिक, मानसिक, है ना, या फिर आत्मा का, आत्मा को जो स्पिरिचुअल पेन है वो भी तो रहता ना, तो उसकी रियलाइजेशन नहीं है, इसीलिए समझते हैं हम स्वर्ग में हैं। सतयुग है कहाँ? बाबा कहते हैं ये तो नर्क है, तो तुम स्वर्ग में हो कैसे सकते? ये रावण राज्य है, तब तो रावण को जलाते हैं। उन्हों के पास भी कितने जवाब होते हैं, सर्वव्यापी पर भी कितनी डिबेट करते हैं। ऐसा नहीं सिर्फ आप सुनाएंगे, वो भी अपनी मत से कई बातें कहेंगे। तुम बच्चे तो एकदम क्लियर पूछते हो, अब नई दुनिया है या पुरानी दुनिया, है ना। बाबा कहते हैं बिल्कुल क्लियर प्रश्न पूछो कि नई दुनिया है या पुरानी दुनिया, तुम स्वर्ग में हो या नरक में, देवता हो या असुर। ये प्रश्न सीधे सीधे पूछने चाहिए। ऐसा क्लियर कॉन्ट्रास्ट बताना है, इसमें बहुत ब्रेन चाहिए, है ना। और वो जो ब्रेन है, वो जो इन बातों का मंथन करने की ब्रेन है, वो भी जब बुद्धि का ताला खुलता तो एक्टिव होती। दुनिया में कहते हैं ना, ब्रेन का भी बहुत छोटा हिस्सा हम यूज़ करते हैं। तो जब आत्मा जब अपनी शक्ति स्वरूप में आती तो वो ब्रेन भी एक्टिव होता। ऐसा युक्ति से लिखना चाहिए जो मनुष्य अपने से पूछे कि मैं नरकवासी हूँ या स्वर्गवासी, है ना। ऐसे प्रश्न पूछने चाहिए जो वो भी सोचने पर बाध्य हो जाए कि सच में मैं कहाँ हूँ, नरकवासी हूँ या स्वर्गवासी। ये पुरानी दुनिया है या नई दुनिया, ये राम राज्य है या रावण राज्य, हम कलयुगी पुरानी दुनिया के रहवासी हैं या नई दुनिया के वासी हैं। हिंदी में लिखकर फिर अंग्रेज़ी गुजराती में ट्रांसलेट करें, है ना। बाबा का हर ज्ञान, है ना, चाहे मुरली चाहे क्लासेस, सब ट्रांसलेट होते हैं।
तो मनुष्य अपने से पूछे कि हम कहाँ के रहवासी हैं। कोई शरीर छोड़ते हैं तो कहते हैं स्वर्ग पधारा, लेकिन स्वर्ग अभी है कहाँ? तो ऐसा सोचते हैं कि स्वर्ग तो कहीं ऊपर है, लेकिन उनको समझाना है स्वर्ग माना सतयुग और नर्क माना कलयुग। तो अभी सतयुग तो है नहीं ना, तो कहाँ जाएंगे स्वर्ग में? अभी तो कलयुग है, ज़रूर पुनर्जन्म भी यहाँ ही लेंगे ना। लेकिन मूल बात समझनी है, स्वर्ग माना सतयुग और नर्क माना कलयुग। स्वर्ग तो सतयुग को कहा जाता है, वहाँ अभी कैसे जाएंगे? ये सब विचार सागर मंथन करने की बातें हैं। ऐसे क्लियर कॉन्ट्रास्ट हो, उसमें लिखा, लिख दो भगवान उवाच, हर एक अपने से पूछे मैं सतयुगी राम राज्य निवासी हूँ या कलयुगी रावण राज्य का निवासी हूँ। तुम ब्राह्मण हो संगमवासी, तुमको तो कोई जानते ही नहीं, तुम हो सबसे न्यारे, है ना? क्योंकि संगम युग को या ब्राह्मणों को या शिव बाबा किस प्रकार हम ब्राह्मणों की रचना करते हैं, ये नया कुल संगम युगी कुल कैसे जन्म लेता है, ये सारी बातें अनोखी हैं, ये दुनिया नहीं जानती। तुम सतयुग कलयुग को यथार्थ जानते हो, है ना? और बाबा कहते संगम पर ही, है ना, दिन और रात दोनों का कॉन्ट्रास्ट समझ में आता है। तुम ही पूछ सकते हो कि तुम विकारी भ्रष्टाचारी हो या निर्विकारी श्रेष्ठाचारी हो। दुनिया में मनुष्य श्रेष्ठाचारी बनने की बात करते हैं, है ना, हमारे कर्म अच्छे हों, लेकिन निर्विकारी श्रेष्ठाचारी हो सकते हैं। जिसमें विकार है वो श्रेष्ठाचारी कैसे होंगे? और विकारों को समझते नहीं, पहचानते नहीं, और कहें हम श्रेष्ठाचारी बन जाएं, तो बाबा कहते विकारी भ्रष्टाचारी होते हैं, निर्विकारी श्रेष्ठाचारी। तो तुम कौन से हो? ये तुम्हारा किताब भी बन सकता है, है ना, कि विकारी भ्रष्टाचारी और निर्विकारी श्रेष्ठाचारी का अंतर क्या है। जब निर्विकारी है तो हमारा आचरण कैसा, और विकारी है तो हमारा भ्रष्ट आचरण कैसा। नई नई बातें निकालनी पड़े ना, जिससे मनुष्य समझे कि ईश्वर सर्वव्यापी नहीं है। क्योंकि जब समझे कि ईश्वर तो सर्वव्यापी नहीं, परमधाम निवासी और संगम पर आकर कर्तव्य करने वाला है, तब तो समझे कि वो हर युग में सर्वव्यापी नहीं है।
तुम्हारी ये लिखत देख आप ही अंदर से पूछेंगे। इसको आयरन एज तो सब कहेंगे, है ना। बाबा कहते चित्रों पर या वैसे भी लिखत डाले कि तुम क्या हो, है ना, कॉन्ट्रास्ट बताएं। तुम सतयुगी स्वर्गवासी हो या कलयुगी नरकवासी, या विकारी भ्रष्टाचारी हो या निर्विकारी श्रेष्ठाचारी, तो अपने आप ही तुम्हारे प्रति आएंगे पूछने के लिए। इसको आयरन एज तो सब कहेंगे, सतयुगी डेटी राज्य तो इनको कोई कह ना सके, है ना। किसी को कहो ये सतयुगी देवी दैवी राज्य है क्या, तो हाँ तो कोई नहीं कहेंगे। ये हेल है या हेवन, ऐसी फर्स्ट क्लास लिखत लिखो कि मनुष्य अपने को समझ जाए कि हम बरोबर नरकवासी पतित हैं। उनकी बुद्धि में कॉन्ट्रास्ट फिट हो जाए। हमारे में दैवी गुण तो है नहीं, है ना। अवगुण और दैवी गुण का अंतर भी समझाना है। तो दैवी गुणवान है सतयुगी स्वर्गवासी, और अवगुण है तो कलयुगी नरकवासी। कलयुग में सतयुगी कोई हो ना सके, ऐसे विचार सागर मंथन कर लिखना चाहिए। जो ओटे सो अर्जुन, है ना, जो धारण करता है वो अर्जुन। गीता में अर्जुन का नाम दिया है। बाबा कहते हैं ये जो गीता है उसमें आटे में लून है, है ना। जो शास्त्र गीता है, गीता शास्त्र, उसमें जैसे आटे में नमक मिसल कुछ बातें ठीक हैं। लून और चीनी में कितना फ़र्क है, वो मीठा और वो खारा। और बाबा कहते हैं कलयुग की निशानी क्या है, लून पानी खारे रहते, और सतयुग है क्षीरखंड मीठे रहते, है ना। तो बाबा कहते हैं श्री कृष्ण भगवानुवाच लिखकर गीता ही खारी कर दी है। मनुष्य कितना दलदल में फंस पड़े हैं, बेचारों को ज्ञान के राज का भी पता नहीं, और ज्ञान भगवान तुमको ही सुनाते हैं और किसको पता ही नहीं, है ना। दुनिया में किसी को सत्य ज्ञान और भगवान दोनों का पता नहीं। हम भगवान को जानते हैं तो गॉड इज ट्रूथ, उनके द्वारा सत्य ज्ञान भी जानते हैं कि आत्मा परमात्मा का भी ज्ञान और फिर सृष्टि के आदि मध्य अंत का भी ज्ञान जो दुनिया नहीं जानती। नॉलेज तो बहुत सहज है, परंतु भगवान पढ़ाते हैं ये भूल जाते हैं। तो बाबा कहते हैं नॉलेज तो है ना, नॉलेज तो कोई बड़ी बात नहीं है, सत्य को धारण करना बड़ी बात नहीं, लेकिन भगवान पढ़ाते हैं ये भूल जाते हैं, टीचर को ही भूल जाते हैं, और टीचर को भूल जाए तो टीचिंग भी बुद्धि से खिसक जाती है।
नहीं तो स्टूडेंट कभी टीचर को भूलते नहीं हैं। और बाबा कहते यहाँ तो टीचर को याद करें तब तो जाके विकर्म विनाश हो। तो ज्ञान ज्ञान याद रखते हैं लेकिन ज्ञानदाता को याद नहीं रखते, इसलिए उस ज्ञान में बल नहीं भरता है ना। और आत्मा भी जो है वो योग बल से जो प्राप्तियाँ होनी चाहिए वो नहीं हो पाती, क्योंकि ज्ञान तो एक बार सुना तो भूलते नहीं, लेकिन शक्ति तो मिलेगी टीचर को याद करने से। वो टीचर को याद नहीं करते इसलिए शक्ति नहीं भरती। घड़ी घड़ी कहते हैं बाबा हम आपको भूल जाते हैं। बाबा कहते हैं माया कम नहीं है, तुम देह अभिमानी बन पड़ते हो, है ना। तो देह अभिमान में आने से माया का वार होता है, बहुत विकर्म बन जाते हैं। ऐसा कोई खाली दिन नहीं जो विकर्म न होते हो। बाबा कहते हैं देखो, बाबा चार्ट बताते हैं बच्चों का कि ऐसा कोई दिन नहीं जब विकर्म न होते हो। एक मुख्य विकर्म ये करते हो जो बाप के फरमान को ही भूल जाते हो। अब विकर्म सिर्फ वो नहीं जो नहीं करना वो वो किया नहीं, जो करना है वो नहीं किया, ये भी विकर्म के खाते में जाता। तो बाबा ने जो मुख्य फरमान दिया कि बाबा को याद करो, तो संगम युग में इतनी पालना लेकर बाप को याद भी नहीं किया तो वो भी विकर्म के खाते में जाता। बाप फरमान करते हैं मन मना भव, अपने को आत्मा समझो। ये फरमान मानते नहीं हैं तो ज़रूर विकर्म ही होगा, बहुत पाप हो जाते हैं। और फिर बाबा कहते हैं एक भूल से कई भूलें होती हैं। पहली भूल अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो, मन मना भव रहो, इस फरमान से चूक जाते हैं तो फिर आत्मा की स्थिति नीचे आ जाती है और कई विकर्म बनते हैं। बाप का फरमान बहुत सहज भी है तो बहुत कड़ा भी है, क्योंकि बाबा ने कल कहा ना, जिनको बाबा से प्रीत है उनके लिए तो बाबा को याद करना अति सहज, और मानो प्रीत नहीं है तो अपने को आत्मा समझ बाबा को याद करना बहुत कड़ा। कितना भी माथा मारे फिर भी भूल जाएंगे, क्योंकि आधा कल्प का देह अभिमान है ना। तो बाबा कहते हैं ना, ये प्रीत ही देह और देह की दुनिया को भुलाने में मदद करती। जहाँ प्रीत बुद्धि नहीं, देह अभिमान है, तो देह अभिमान से लड़कर है ना बाबा की याद में बैठना तो बहुत मुश्किल। पाँच मिनट भी यथार्थ रीति याद में बैठ नहीं सकते। अगर सारा दिन याद में रहें फिर तो कर्मातीत अवस्था हो जाए। सुना, अगर एक सारा दिन भी याद में निरंतर रह जाए तो कर्मातीत अवस्था हो जाए। लेकिन याद का जो लिंक है वो कितनी बार टूटता है। क्यों टूटता है? क्योंकि देह अभिमान बहुत है।
बाप ने समझा है इसमें मेहनत है, है ना। और मेहनत क्या है? जितना जितना पुरुषार्थ करेंगे, है ना, जितना अपने को आत्मा समझ, विचार सागर मंथन कर, दिल बाबा से लगाएंगे, देही अभिमानी बनेंगे, तो धीरे धीरे उतना ही मन मना भव की स्थिति पक्की होगी। तुम वो जिस्मानी पढ़ाई तो अच्छी रीति पढ़ते हो, हाँ सोचो जिस्मानी पढ़ाई भी कितनी पढ़ते हैं, तेरह वर्ष तो स्कूल जाते हैं, वो भी आठ घंटे रोज़, तब मैट्रिकुलेट बनते हैं। <laughs> तो सोचो, है ना, और उससे क्या बना, मैट्रिक पास। लेकिन यहाँ तो रूहानी पढ़ाई से मनुष्य से देवता बनेंगे, तो ये पढ़ाई कितनी लगन से पढ़ते हैं, विचार करना है। हिस्ट्री ज्योग्राफी पढ़ने की कितनी प्रैक्टिस है, परंतु याद की यात्रा का बिल्कुल ही अभ्यास नहीं है ना। दुनिया में, है ना, स्कूल में जाते हैं तो जिस्मानी पढ़ाई और जिस्मानी दौड़ की प्रैक्टिस बहुत करते हैं, लेकिन यहाँ रूहानी पढ़ाई और फिर रूहानी दौड़ी, आत्मा मन बुद्धि से दौड़ी लगाए बाबा के पास जाए, इसकी प्रैक्टिस बहुत कम है। अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना यह है नई बात, है ना। नई बात को बार बार अभ्यास करने से ही पक्की होती है। कोई भी चीज़ नई करेंगे, है ना, एक, है ना, नई नई कोई भाषा भी सीखते हैं तो कितना समय लगता है, लेकिन एक बार सीख गए तो एकदम से बोलते हैं। तो नई चीज़ में थोड़ा समय और अटेंशन तो देना पड़ता है। विवेक कहता है ऐसे बाप को तो अच्छी रीति याद करना चाहिए, है ना। विवेक तो यही कहता है कि ऐसे बा ऐसा बाप जो हमें सब कुछ देता है, जो हमें मनुष्य से देवता बनाते, स्वर्गवासी बनाते, ऐसे बाप को तो बहुत याद करना चाहिए। थोड़ा टाइम निकाल रोटी टुक्कड़ खाते हैं, वो भी बाबा की याद में। बाबा कहते हैं ऐसे जिन बच्चों को बाबा की याद की लगन लग जाए, वो तो रोटी टुक्कड़ भी खाएंगे, वो भी थोड़ा टाइम निकालेंगे उसके लिए, और बाकी तो बाबा की याद और सेवा में ही मगन रहेंगे, और वो भी याद में ही खाएंगे। जितना याद में रहेंगे उतना पावन बनेंगे। ऐसे बहुत बच्चे हैं जिनके पास इतने पैसे हैं जो ब्याज मिलता रहे, बाप को याद करते रोटी टुक्कड़ खाते रहे, बस, है ना। याद और सेवा में जीवन बितानी चाहिए। खाली याद से तो नहीं होगा, लेकिन याद और सेवा भी चाहिए, क्योंकि हाथों को भी कुछ काम चाहिए। सारे दिन बैठ के याद तो नहीं कर सकेंगे।
परंतु माया याद करने नहीं देती। कल पहले जिसने जितना पुरुषार्थ किया है उतना ही करेंगे, है ना। फिर बाबा कहते, जब बाबा शिक्षा देते हैं फिर साक्षी भी हो जाते कि चलो ड्रामा के पट्टे पर जिसने जितना किया है कल पहले वही करेंगे। टाइम लगता है, कोई जल्दी दौड़ी लगाकर पहुंच जाए ये हो ना सके, क्योंकि तिरसठ जन्मों के विकर्म का बोझ ऐसे चुटकी में तो ख़त्म नहीं होता। इसमें तो दो बाप हैं, बेहद के बाप को अपना शरीर है नहीं, वो इनमें प्रवेश होकर बात करते हैं। बाबा कहते शरीर तो एक है लेकिन दो बाप बैठे हैं, बेहद का बाप भी जिसका अपना शरीर नहीं और ये ब्रह्मा बाबा भी। तो बाप की श्रीमत पर चलना चाहिए। बाप बच्चों को ये श्रीमत देते हैं कि देह सहित सब धर्म छोड़ अपने को आत्मा समझो, है ना। तो बाबा कहते हैं पहला फरमान, आज बाबा ने कहा ना, फरमान पर ना चलना भी विकर्म बनाता है। तो अपने को देह सहित देह के सर्व धर्मों संबंधों को भूल अपने को आत्मा समझो। तुम पवित्र आए थे और अपने को आत्मा कैसे समझना है, अपने मूल स्वरूप में देखो, ऐसे नहीं जैसे अभी हो, क्योंकि आत्मा ही पतित बन गई है। तो जब बाबा कहते आत्मा समझो तो ऐसा नहीं अपने वर्तमान आत्मिक स्थिति को देखो, नहीं, अपने आदि अनादि स्थिति को देखो। चौरासी जन्म लेते लेते तुम्हारी आत्मा पतित बनी है, अब पावन बनने के लिए श्रीमत पर चलो, तब बाप गारंटी करते हैं तुम्हारे पाप कट जाएंगे, तुम्हारी आत्मा कंचन बन जाएगी, फिर वहाँ देह भी कंचन मिलेगी, है ना। बाबा कहते बस ये पहला फरमान इस समय मानो। जो इस कुल का होगा वो तुम्हारी बातें सुनकर सोच में पड़ जाएगा, है ना, क्योंकि कोई आत्मा ज्ञान सुनकर सोच में क्यों पड़ जाती है, उसका आध्यात्मिक कारण है, क्योंकि वो इस कुल की है तो सोच में पड़ जाएगी, और जो इस कुल का नहीं होगा वो वही बात सुनेगा, उसको साधारण लगेगी, कहेगा तुम्हारी बात तो ठीक है, पावन बनना है तो किसको दुख नहीं देना है, है ना। तो एक तो बाबा को याद करना, फिर पावन बनना है तो किसको दुख नहीं देना है, क्योंकि ऐसा ना हो एक तरफ कमाई कर रहे हैं दूसरी तरफ दुख देकर घाटा करते जा रहे हैं। मनसा वाचा कर्मणा पवित्र बनना है, है ना। और अगर पवित्रता नहीं है तो ज़रूर है कि जैसे हैं वैसा ही देंगे तो दुख देने लगेंगे। मनसा में तूफान आएंगे, लेकिन बाबा कहते हैं ना, मनसा के तूफानों को बाबा की याद से ख़त्म करना है। ऐसा नहीं कि मनसा में आया तो वाचा कर्मणा में लाकर किसी को दुख दे दिया।
तुम बेहद की बादशाही लेते हो ना, तुम भल सच बताओ व ना बताओ, परंतु बाप खुद कहते हैं माया के बहुत विकल्प आएंगे, परंतु कर्मेंद्रियों से कभी विकर्म नहीं करना। मनसा में कितने भी तूफान आए उनको, है ना, कम से कम कर्मेंद्रियों से विकर्म करने तक नहीं लाना। और जो मनसा के तूफान है उनको भी बाबा की लाइट माइट लेकर शांत करना। कर्मेंद्रियों से कोई पाप नहीं करना, क्योंकि अभी हमें संपूर्ण बनना है। तो बाबा की याद पर भी अटेंशन देना है, भरने पर भी, और खाली ना हो, विकर्म ना बने, हमारे से किसी को दुख ना मिले, कर्मेंद्रियों से कर्म ना हो पाप के, इसका भी अटेंशन देना है। तो ये कॉन्ट्रास्ट की बातें अच्छी रीति लिखनी चाहिए। अब बाबा फिर आगे पहली पॉइंट पर, श्री कृष्ण पूरे चौरासी जन्म लेते हैं और शिव पुनर्जन्म नहीं लेते। पहले बाबा ने सतयुग और कलयुग का कॉन्ट्रास्ट कहा, अब बाबा कहते हैं शिव बाबा और श्री कृष्ण का भी कॉन्ट्रास्ट समझाना है। शिव बाबा तो पुनर्जन्म लेते ही नहीं और श्री कृष्ण पूरे चौरासी जन्म लेते। वो सर्वगुण संपन्न देवता है और ये तो है ही बाप। तुमने देखा है पांडवों के चित्र कितने बड़े-बड़े बनाए हैं। इसका मतलब है कि वो इतनी बड़ी विशाल बुद्धि वाले थे, है ना। तो दुनिया में क्या है कि कोई भी चीज़ दिखानी हो, अब बुद्धि को कैसे दिखाएं, तो कद में दिखा दिया कि शरीर से बड़े थे, लेकिन वास्तव में बात तो बुद्धि की है। बुद्धि बड़ी थी, उन्होंने भी शरीर को बड़ा बना दिया, है ना। और पांडव भी कौन, वो भी पहचानना है। पांडव माना अभी बाबा से जो प्रीत बुद्धि है बच्चे, वो पांडव है ना, जो गीता ज्ञान सुन श्रीमत पर चलते हैं, तो उनकी विशाल बुद्धि बनती। तो उस बुद्धि को दिखाने के लिए शरीर को बड़ा दिखा दिया। तुम्हारी जैसी विशाल बुद्धि और कोई की हो ना सके। बाबा तो कहते हैं तुम्हारी बुद्धि इतनी विशाल हो जाती कि तुम मास्टर त्रिकालदर्शी, मास्टर त्रिलोकीनाथ बन जाते। तुम्हारी ये ईश्वरीय बुद्धि, भक्ति में कितने बड़े-बड़े चित्र बनाकर पैसे बर्बाद करते हैं, है ना। ये तो सारे, है ना, भक्ति की सामग्री में बहुत खर्च होता है और उसमें कोई अर्थ भी नहीं निकलता, बस देखते हैं, वंडर खाते हैं, लेकिन उससे कुछ ऐसी बात नहीं है जो अपने जीवन में धारण करे।
कितने वेद शास्त्र उपनिषद बनाए, कितना खर्चा किया। बाप कहते तुम कितने पैसे गंवाते आए हो, है ना। अभी तो हम जो भी श्रीमत पर खर्च भी करते तो वो भी सफल होता, उससे हम मनुष्य से देवता बनते, लेकिन वहाँ तो बनते भी पतित गए और इतना खर्चा भी करते गए। बेहद का बाप उलहना देते हैं ना, उलहना देते हैं कि बच्चे तुमने ऐसे गवाया। तुम फील करते हो बाबा ने बहुत पैसे दिए, राजयोग सिखलाकर राजाओं का राजा बनाया, है ना। बाबा ने इस समय इतना ज्ञान धन दिया, गुणों का धन दिया कि हम बिल्कुल मालामाल हो गए और फिर चक्र में नीचे आते आते हमने सब गवाया। तो बाबा कहते वो जिस्मानी पढ़ाई पढ़कर बैरिस्टर आदि बनते हैं, फिर उनसे कमाई होती है, इसीलिए कहा जाता है नॉलेज सोर्स ऑफ इनकम है, है ना। तो कौन सी नॉलेज? वो जो जिस्मानी पढ़ाई है उससे भी कहते हैं जितना अच्छा पढ़ेंगे उतना कमाएंगे। यहाँ भी बाबा ज्ञान रत्नों से हमें भरपूर कर स्थूल रत्नों का अधिकारी बनाते हैं। ये नॉलेज भी हमें राजाओं का राजा बनाती है। ये ईश्वरीय पढ़ाई भी सोर्स ऑफ इनकम है, जिससे बेहद की बादशाही मिलती है। और ऐसी बादशाही सिर्फ बादशाही नहीं, लेकिन 21 जन्मों का अटल अखंड सुख शांति में राज्य मिलता है। भागवत रामायण आदि में कोई नॉलेज नहीं है, है ना, क्योंकि नॉलेज तो वो जो गति सदगति करे, है ना, वो सुनते सुनते तो दुर्गति में ही चलते आए। एम ऑब्जेक्ट ही कुछ नहीं है ना। सुनते हैं भागवत लेकिन सोचते थोड़ी श्री कृष्ण जैसा बनना है, है ना। बस सुना और फिर समझते हम तो गृहस्थी, हम तो गृहस्थी हैं। बाप जो नॉलेजफुल है वो बैठ तुम बच्चों को समझाते हैं। यह है बिल्कुल नई पढ़ाई, वो भी कौन पढ़ाते हैं? भगवान। नई दुनिया का मालिक बनाने के लिए पढ़ाते हैं। नई पढ़ाई, पढ़ाने वाला स्वयं भगवान, और पढ़ाई की प्राप्ति भी कितनी ऊंच, नई दुनिया का मालिक बनते हैं। इन लक्ष्मी नारायण ने ये पढ़ाई से ऊंच पद पाया है। कहाँ राजाई कहाँ प्रजा, है ना। तो बाबा कहते, और बाबा कहते पढ़ाई से पद तो सबको मिलेगा, लेकिन पद में भी कितना अंतर है। राजा भी बन सकते हैं और प्रजा भी, और दास दासी भी। <laughs> तो विचार करो क्या बनना है। पढ़ तो रहे हैं पर कितना पढ़ रहे हैं और क्या बनने के लिए पढ़ रहे हैं। क्या सच में हम इतना पढ़ रहे हैं, चारों सब्जेक्ट पर इतना अटेंशन है कि राजा बने?
कोई की तकदीर खुल जाए तो बेड़ा पार है, है ना। तकदीर खुलना माना बुद्धि का ताला खुलना। अगर समझ आ जाए, पढ़ाई में तत्पर हो जाए तो फिर बेड़ा पार हो जाए, 21 जन्म मालामाल हो जाए। स्टूडेंट समझ सकते हैं कि हम पढ़ते हैं और फिर पढ़ा सकते हैं व नहीं, है ना। पढ़ते भी कितना है समझ सकते हैं और पढ़ा सकते हैं या नहीं वो भी समझते हैं। पढ़ाई पर पूरा अटेंशन रखना चाहिए। पत्थर बुद्धि होने के कारण कुछ भी समझते नहीं हैं, है ना। पत्थर बुद्धि होते हैं तो सेल्फ असेसमेंट भी नहीं कर पाते कि हम कितना पढ़ रहे हैं, है ना। कर कुछ भी नहीं रहे, लेकिन पत्थर बुद्धि, पत्थर बुद्धि माना देह अभिमान की बुद्धि, है ना। बैठा है, पड़े पड़े खा रहा है, ना कोई सेवा ना कुछ, लेकिन समझेगा मैं ही जैसे अपने कंधे पर स्वर्ग बनाने का बीड़ा <laughs> उठाए हुए हूँ। तो ये भी क्या है, पत्थर बुद्धि इतना भी नहीं समझ पाते कि क्या कर रहे हैं। तुमको बनना है सोने की बुद्धि, है ना। ऐसी सोने की बुद्धि जो दूसरे को भी सोना बनाए, वो उन्हों की बनेगी जो सर्विस में रहेंगे, है ना। जितना सर्विस में रहते हैं तो सेवा का प्रत्यक्ष फल ये भी है कि अपनी भी उन्नति होती जाती है। बैच पर भी किसको समझा सकते हो, है ना। बैच तो जैसे, है ना, मिनी एल्बम है छोटा सा <laughs> जिसमें चित्र है, तो उस पर भी किसी को समझा सकते हो। वैसे अगर पॉकेट चित्र भी उस समय नहीं है तो बैच पर समझा दो। बेहद के बाप से बेहद का वर्षा लो। भारत स्वर्ग था ना, कल की बात है, कहाँ पाँच हजार वर्ष की बात, कहाँ लाखों वर्ष की बात। बाबा कहते हैं तो कल की बात है, पाँच हजार वर्ष मात्र पहले भारत स्वर्ग था, कोई लाखों वर्ष की बात नहीं। कितना फर्क है। तुम समझाते हो तो भी समझते नहीं हैं, जैसे बिल्कुल ही पत्थर बुद्धि है। ये बैज ही तुम्हारे लिए जैसे एक गीता है, इसमें सारी पढ़ाई है, है ना। तो बाबा कहते हैं जैसे जितना तंत्र एक पूरे किताब में नहीं, उतना इस बैज में भरा है, क्योंकि बैज में तो बाप और वर्षा दोनों है, है ना। तो वर्षे का चित्र लक्ष्मी नारायण भी है, शिव बाबा भी है, और शिव बाबा ब्रह्मा विष्णु शंकर द्वारा तीनों कर्तव्य कैसे करते वो भी है। मनुष्यों को तो भक्ति मार्ग की गीता ही याद रहती है। अभी तुम जो बाप द्वारा गीता सुनते हो उससे तुम 21 जन्मों के लिए सदगति को पाते हो। शुरू शुरू में तुमने ही गीता पढ़ी थी, है ना। बाबा कहते हैं तुम ही पढ़ते हो, जब द्वापर युग में हम भक्ति में आते तो गीता भी हम ही पढ़ते, पूजा भी तुमने ही शुरू की। अब पुरुषार्थ कर गरीबों को भक्ति मार्ग की जंजीरों से छुड़ाना है। <laughs> तो बाबा कहते तुम ही ने ये सब शुरू किया भक्ति मार्ग, सबको फंसाया तुमने तो तुम्हें ही छुड़ाना है। कोई ना कोई को समझाते रहो, उसमें से एक दो निकलेंगे। अगर पाँच छः इकट्ठे आते हैं सुनो, तो कोशिश कर अलग-अलग फॉर्म भराए, अलग-अलग समझाना चाहिए जितना पॉसिबल हो। माना हैंड्स भी चाहिए सेवा में, लेकिन अगर हैंड्स हैं तो सबको अलग-अलग समझाना चाहिए, नहीं तो उन्हों में एक भी ऐसा होगा तो औरों को ख़राब कर देगा। एक ऐसा होगा संशय बुद्धि व्यर्थ विस्तार वाला, तो दूसरे की बुद्धि भी विस्तार में ले जाएगा, तो बाकियों का भी जैसे वहाँ पर पार्ट जो है वो ऐसा हो जाता। फॉर्म तो ज़रूर अलग भराओ, एक दो को देखे भी नहीं, एक दो का देखे भी नहीं तो वो समझ सकेंगे। ये सब युक्तियाँ चाहिए तब तुम सक्सेसफुल होते जाएंगे। ये भी बहुत अच्छी युक्ति है कि बाबा कहते हैं ना, जैसे संग दोष ना लगे, तो ये भी एक संग दोष का, का तरीका होता है। तो आते ही संग दोष से संभाल करनी है। बाप भी व्यापारी है, जो होशियार होंगे वो अच्छा व्यापार करेंगे, है ना। और अभी कौन सा व्यापार करना है, ज्ञान रत्नों का व्यापार है ना। ऐसे ज्ञान रत्न जब व्यापारी किसी चीज़ को देता है तो बड़े सुंदर उसको शोकेस में, डिब्बी में देगा। तो ऐसे बाबा कहते हैं हमें भी एक एक ज्ञान रत्न को बहुत अच्छे से दूसरे को देना है, जैसे कि वो उसको धारण हो जाए। बाप कितना फ़ायदे में ले जाते हैं, और बाबा कहते हैं ये एक एक रतन, ये ज्ञान रत्नों का व्यापार तुम्हें बहुत रूहानी कमाई कराता है। झुंड इकट्ठा है तो बोलो फॉर्म अलग-अलग भरना है, है ना। फॉर्म अलग-अलग भरे तो पता चले कि किसकी क्या बीमारी है, किसको कैसी कैसी पॉइंट सुनानी है, है ना। व्यापारी भी किसको क्या सामग्री दे वो समझ आए। अगर सब रिलीजियस माइंडेड हो तो इकट्ठा बिठाकर पूछना चाहिए। ऐसा भी कई बार होता है, एक तरह के आते हैं, एक ही रिलीजियस माइंडेड लोग, तो फिर बाबा कहते हैं इकट्ठे पूछ सकते हैं। क्या पूछना है, गीता पढ़ी है, देवताओं को मानते हो? बाबा ने कहा है भक्तों को ही सुनाना है। हमारे भक्त और देवताओं के भक्त वो जल्दी समझेंगे, क्योंकि जो पुजारी हैं तो चांस ज़्यादा है कि वही पूज्य थे। पत्थर को पारस बनाना कोई मासी का घर नहीं है।
है ना। पत्थर बुद्धि को पारस बुद्धि बनाना मासी का घर नहीं है। इसमें ज्ञान बल, योग बल, समय, श्वास, तन, मन, धन सब लगता है। देह अभिमान कड़े ते कड़ी बहुत गंदी बीमारी है। जब तक देह अभिमान नहीं टूटा है तब तक सुधरना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि सब कुछ समझते हैं लेकिन फिर देह अभिमान जब आता तो ज्ञान और याद सब भूल जाता। इसमें तो पूरा नारायणी नशा चाहिए। सबसे पहले तो लक्ष्य समझ में आए कि मुझे अब अपना पूरा पुराना खाता चुक्त कर नई दुनिया में जाना है, तब जाकर इतनी मेहनत हो। हम अशरीरी आए, अशरीरी बनकर जाना है। यहाँ क्या रखा है? बाप ने कहा है मुझे याद करो, इसमें ही मेहनत है, बड़ी मंजिल है। ये लक्ष्य बुद्धि में बैठे। चलन से मालूम पड़ता है ये अच्छे मददगार बनेंगे कल पहले मिसल, है ना। कहते हैं ना बच्चा जन्मता है तो ये तकदीर नज़र आ जाती है। तो ऐसे ही बच्चों के चलन से शुरू से ही मालूम पड़ता है कि अच्छे चलेंगे और तकदीर बनाएंगे कल पहले मिसल। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की मीठे मीठे सिकी लधे मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। धारणा के लिए मुख्य सार है मनसा वाचा कर्मणा पवित्र रहना है। कर्मेंद्रियों से कोई विकर्म ना हो, इसकी संभाल करनी है। आत्मा को कंचन बनाने के लिए याद में ज़रूर रहना है। जैसे सोने को पवित्र बनाने के लिए आग में डालते हैं ना, ऐसे योग अग्नि से आत्मा को कंचन या सोना बनाना है। देह अभिमान की कड़ी बीमारी से छूटने के लिए नारायणी नशे में रहना है। अभ्यास करो, हम अशरीरी आए थे, अब अशरीरी बनकर वापस जाना है। वरदान है योग करने और कराने की योग्यता के साथ साथ प्रयोगी आत्मा भव। बाबा कहते योग तो करते और कराते हैं, लेकिन योग का प्रयोग भी करना है। बाप दादा ने देखा बच्चे योग करने और कराने दोनों में होशियार हैं, तो जैसे योग करने कराने में योग्य हो, ऐसे प्रयोग करने में योग्य बनो और बनाओ। अभी प्रयोगी जीवन की आवश्यकता है, है ना। योग का फल और बल हमारे जीवन में, अवस्था में, कर्मों में दिखाई दे।
सबसे पहले चेक करो कि अपने संस्कार परिवर्तन में कहाँ तक प्रयोगी बने हो। सबसे पहले तो योग का प्रयोग कहाँ दिखना चाहिए? संस्कार बदलें, क्योंकि श्रेष्ठ संस्कार ही श्रेष्ठ संसार के रचना की नींव है। अगर नींव मजबूत है तो अन्य सब बातें स्वतः मजबूत हुई पड़ी हैं। अगर संस्कार बदलेंगे तो कर्म, गुण सब बदलेंगे। स्लोगन है, अनुभवी आत्माएं कभी वायुमंडल व संग के रंग में नहीं आ सकती, क्योंकि माया जो है रंग बिरंगी होकर आती है और फिर अपना रंग लगाने की कोशिश करती है। लेकिन जो बाबा की याद से और योग के प्रयोग से अनुभवी बन गए हैं, वो रंग बिरंगी माया को पहचान लेते हैं और फिर संग के रंग में नहीं आते, उन पर माया का प्रभाव नहीं पड़ता। अव्यक्ति साइलेंस द्वारा डबल लाइट फरिश्ता स्थिति का अनुभव करो। आज के पॉइंट है, सदा खुशी में झूलने वाले, सर्व के विघ्न हर्ता व सर्व की मुश्किल को सहज करने वाले तब बनेंगे जब संकल्पों में दृढ़ता होगी और स्थिति में डबल लाइट होंगे, है ना। तो संकल्पों में दृढ़ता और स्थिति में डबल लाइट, तब विघ्नहर्ता बनेंगे या मुश्किल को सहज करने वाले बनेंगे। मेरा कुछ नहीं, सब कुछ बाप का है। डबल लाइट बनने की विधि क्या है? ट्रस्टी बनना। और संकल्पों में दृढ़ता के लिए स्मृति का पानी डालो। जब बोझ अपने ऊपर रखते हो तब सब प्रकार के विघ्न आते हैं, है ना। तो डबल लाइट बने, ट्रस्टी बने, मेरेपन से मुक्त बने, तो फिर सब कुछ सहज हो जाता, विघ्न का अनुभव नहीं होता। मेरा नहीं है तो निर्विघ्न है। अच्छा, ओम शांति।